आप लोगों के लिए आज का काफ़ी बड़ी मज़ेदार वीडियो होने वाला है, गेहूं की कटाई का वीडियो। हेलो फ्रेंड, मैं हरिशंकर कुमार आप लोग को harishankar vlogs यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी इंटरेस्टेड वीडियो लेके आ रहा हूं, जिस वीडियो का नाम है गेहूं की कटाई। जैसे कि आप सभी को पता है, गेहूं की कटनी शुरुआत हो चुकी है और किस तरह से गेहूं कटाया जाएगा आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो जैसे कि मैं आप लोग को बता रहा हूं कि अभी मैं अपने खेत के पास जा रहा हूं और खेत के पास जाने में बीच में एक नदी सा है, तो वह नदी में हम लोग किस तरह पार होंगे वह भी आप लोग देखेंगे। क्योंकि अगर आप इस harishankar vlogs यूट्यूब चैनल पे पहली बार हैं तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि आपको इसी तरह का नए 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 ब्लॉग्स वीडियो मिलता रहेगा harishankar vlogs यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो मैं फ़िलहाल आगे बढ़ते जा रहा हूं अपने खेत नज़दीक और आप लोग को दिखाऊंगा। जैसे कि देख रहे हैं मेरे खेत के बगल पीछे मैं इस नदी के इस पार हूं, खड़ोर है और ये नदी के किनारे काफ़ी बड़ी आप लोग को सावधानियां बरतना पड़ता है। और पीछे देख रहे हैं गेहूं कटा हुआ है, तो इसको कटा हुआ है जिस तरह से लेबर मजदूर से कटाया जाता है हम लोग के यहाँ, जिसका एक जगह प्लाट रहता है तो मशीन से भी कटाया जाता है, जो उसका एक ट्रैक्टर आया है। लेकिन हम लोग तरफ ऐसा संभव नहीं है। क्यों? तो हम लोग को चकबंदी सिस्टम नहीं है और चकबंदी सिस्टम होता है तो एक जगह कटवाने में अच्छा रहता है। छोटा छोटा यहाँ बिहार में क्यारी होता है, छोटा छोटा कोला होता है, जैसे कि आप सभी को भी पता है। बिहार में उभड़ खाबड़ है और बिहार में चकबंदी होना असंभव है। और जैसे कि आप सभी को पता है, और अगर उस मशीन से कटवाने के लिए सबसे पहले तो जिस समय हम गेहूं बोआते हैं उस समय गेहूं की बुआई करते समय खेत को पूर्ण रूप से साफ सुथरा किया जाता है और उस खेत में खड़ का मात्रा नहीं होना चाहिए, तब भी आप कटवा सकते हैं मशीन से। अगर वैसे नॉर्मल परंपरागत विधि से खेती करते हैं। और मैं अभी नदी के पास पहुंच चुका हूं और इस नदी में पार होंगे और सभी को बताऊंगा इसका दृश्य। जिस तरह से देख रहे हैं नदी के उस पार मेरा खेत पड़ता है जो खाली पड़ा हुआ, और बगल में देख रहे हैं पीछे बच्चे लोग भी देख रहे हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल अपने जीन्स पैंट खोल के हाथ में ले लिया हूँ, चप्पल भी ले लिया हूँ। नदी में पानी लगभग आपको भर जंघा से ऊपर है। तो फिलहाल मैं नदी में पार हूँगा और आप लोगों को बताऊँगा कि कितना पानी होता है। और ये आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी खुशी की बात है कि मैं नई नई ब्लॉग्स अब आप लोगों को harishankar vlogs यूट्यूब चैनल के माध्यम से आने ले आने का प्रयास करता हूं, ताकि आप लोग को मेरे चैनल के माध्यम से काफ़ी बड़ी देखने को मिले वीडियो और नए नए वीडियो देखने के लिए और मनोरंजन भी आप लोग को मिले harishankar vlogs यूट्यूब चैनल के माध्यम से। बिहार की एक नंबर वन यूट्यूब चैनल अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो ज़रूर आप लोग देखें harishankar vlogs यूट्यूब चैनल को।
इस यूट्यूब चैनल से आप लोग को क्या फ़ायदा होगा यह भी मैं आप लोग को बताऊंगा टेक्निकल, जब मेरा एक वीडियो और एक चैनल बनेगा तो। अभी नदी के उस पार पहुंचने ही वाला हूं। नदी के कतन आप लोग को पूर्ण रूप से दृश्य दिखा रहा हूं। एक पुल आप लोग को नज़र आ रहा है, लेकिन पुल वह दूर है, काफ़ी दूर है। लगभग आपको यहाँ से एक किलोमीटर निर्यात करना पड़ता है पुल को, उसके बाद हम लोग खेत के पास पहुंचते हैं। लेकिन अगर सीधी सीधी बोला जाए तो हम लोग को उस पार और इस पार आने में सिर्फ 200 मीटर की दूरी है, जो हम लोग तुरंत नदी पार होके पहुंच जाते हैं। पैदल यात्रा करने में उधर थोड़ा एक किलोमीटर का समय लगता है। लेकिन अभी मैं जा रहा हूं अपने खेत के समीप, जैसे कि अभी देख रहे हैं पूर्ण रूप से गेहूं पक चुका है। लेकिन भाई गेहूं पकने का सही समय तो कम से कम अभी आप लोग को 10 दिन और लगता है। लेकिन जिस तरह से पछिया हवा ने चला और जो गेहूं कच्चे था उसको भी पका दिया हवा मिला के। ये कड़ी सी धूप रहता है गेहूं की कटनी समय में, और आप लोगों को काफ़ी धूप के सामना करते हुए गेहूं की कटाई किया जाता है। तो मैं अभी फ़िलहाल अपने खेत के समीप पहुंच गया हूं और वह देख रहे हैं मेरा एक छोटा सा भेगना है, मैं उसको साथ लेके आया हूं कि वह एक वीडियो शूट करेगा और मैं अपना काम करूंगा। तो मैं उसको साथ लेके जाता हूं ताकि वह भी इस चीज़ को सीख पाएँ और आप लोग भी देखेंगे काफ़ी बड़ी। और खेत के बगल में देख रहे हैं काफ़ी आप लोग को खेत जो प्लॉट और क्यारी के साथ साथ जो पड़ोसी खेत वाले होते हैं वह भी कुछ गेहूं काट चुके हैं और आधा छिधा लगा हुआ है। ये तो बिहार के लिए काफ़ी बड़ी खुशी और सुनहरा दिन है, जो कि अब गेहूं की तैयारी के साथ साथ काफ़ी बड़ी खेती में तब्दीली किया जा रहा है और बड़ी बदलाव किया जा रहा है। काफ़ी उपज होने लगा है बिहार के खेतों में। जिस तरह से दिल्ली में उपज होता है उस तरह से अब बिहार में भी धीरे धीरे प्रोग्रेस किया जा रहा है। तो फिलहाल आप देखेंगे अभी एक उसके हाथ में हंसवा, जिसे हम लोग कचिया बोला जाता है, जो आप लोग को पत्थर का बनाया जाता है और टीना वाला ये लोहा था थोड़ा पतला दिया जाता है। तो मैं फ़िलहाल उसी लेके अपने गेहूं की कटाई करूंगा और आप लोग को दिखाऊंगा कि किस तरह से मशीन से क्यों नहीं हम लोग को संभव है। जिस तरह से देख रहे हैं अभी हम गेहूं की कटाई शुरू कर दिया हूं। तो देख रहे हैं पूरा गेहूं खड़ा है और उसको मैं काट के बगल बगल में रख रहा हूं। लेकिन इस तरह से मशीन नहीं कर सकता है, क्योंकि मशीन एक पूर्ण रूप से सीधी गेहूं उसे चाहिए, लाइनिंग बाय लाइनिंग पूरी सीधी होनी चाहिए। और देख रहे हैं बगल में जो टूटा हुआ गेहूं है, जो गेहूं पूर्ण रूप से गिर चुका है, उसको मशीन में जो कटाई करता है ऊपर पूर्ण रूप से वह थकचा थकचा हो जाता है, लगता है कि चौकी सा लग चुका है, तो वह गेहूं आपका बर्बाद ही हो जाएगा। और अगर चकबंदी सिस्टम रहता है, गेहूं कटवाने का तरीका है, तो उससे पहले उस हिसाब से उसको रोपाई किया जाता है और बुआई किया जाता है। उसमें खरपतवार इस तरह से पूर्ण रूप से निकाल दिया जाता है ताकि गेहूं पूर्ण रूप से खड़ा रहे और गेहूं कोई गिर न जाए, पानी सही तरीका से पड़े। तो ब्लॉग से वीडियो जो आप लोग को अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। जय हिंद। जय।